Bharat ki Tasveer सच ही मिशन है।
नमस्कार, Bharat ki Tasveer में आपका स्वागत है। Bharat ki Tasveer में हम आपको varanasi tent city का जो निर्माण हुआ है गंगा के उस पार, उसकी तस्वीरें दिखा रहे हैं। और आपको हम दिखा रहे हैं, ये देखिए सेल्फी पॉइंट है, यहाँ पे सेल्फी पॉइंट है। और ये देखिए बनारस के घाट को यहाँ पर दर्शाया गया है। आ, वहाँ पे tent city varanasi की बोर्ड भी रखी गई है कि किस तरीके से आप आ सकते हैं उस पार से इस पार, ऐसा नज़ारा है। आप देखिए नाव है और बनारस की जो तस्वीर है, जो काशी की, उसको दिखाने का प्रयास किया गया है। आप वहाँ पर मंदिर है, मैं जो समझ पा रहा हूँ काशी विश्वनाथ कॉरिडोर है, काशी श्री काशी विश्वनाथ कॉरिडोर। आप इधर साइड आएंगे तो आप देखिए यहाँ पर, अ, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय है। आप इधर आ जाएं, ये सामने उसकी तस्वीरें हैं, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, ये, अ, जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर है। आप यहाँ पर नाव की चित्रकारी है, साधु हैं, गंगा आरती का दृश्य है और वहाँ पर आप देखिए त्रिशूल है। साथ में वहाँ पे आप देखिए संत कबीर दास की वो तस्वीर उकेरी गई है जो कि शुरू में है। कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। कबीर दास एक बहुत बड़े दार्शनिक, उनकी तस्वीर है। और हम थोड़ा और आगे आते हैं आपको तो मैं दिखाना चाहूँगा कि देखिए क्या कुछ खास है जो हम अपने स्तर पे बताना चाह रहे हैं। तो देखिए बनारस का जो tent city है, अगर लोग आते हैं तो अध्यात्म योग की बात तो होगी। आप सितारा देवी जी की तस्वीर लगी हुई है यहाँ पर, उनके बारे में लिखा है कि किस तरीके से 16 साल की उम्र में उन्होंने गुरु रविंद्रनाथ टैगोर से कथक सीखा और कथक क्वीन बन गई। तो सितारा देवी बनारस की एक बहुत बड़ी, अ, नृत्यांगना थी, क्लासिकल कथक को उन्होंने दुनिया में पहुंचाया। आप बगल में भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान हैं, भारत रत्न बिस्मिल्लाह खान जिन्हें शहनाई का उस्ताद कहा जाता है, और उन्होंने रहने वाले तो वो बिहार के थे, लेकिन उन्होंने varanasi को कर्मस्थली बनाई और अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाई शहनाई को। बहुत ही सच्चे साधक के रूप में उनको जाना जाता है। गिरजा देवी जी की तस्वीर लगी हुई है, जिन्हें, अ, क्लासिकल संगीत का, ए, उनको अप्पा के नाम से जाना जाता था और बनारस की आन बान शान उन्हें माना जाता था शास्त्रीय और उपशास्त्रीय संगीत के। तो उन्होंने बनारस घराने को बहुत ऊंचाई पर पहुंचाया। उनके हैं varanasi के संत और कलाकार करके। और इधर आप अगर आ जाते हैं तो इस साइड में आप देखिए धनपत राय, ये मुंशी प्रेमचंद जी जो, जो उपन्यासकार थे हिंदुस्तान के बहुत नामी और यहीं लम्ही के रहने वाले थे बनारस के, उनके बारे में सब कुछ लिया हुआ है कि कैसे वो varanasi के गौरव थे मुंशी प्रेमचंद जी। और उन्होंने सेवा सदन, प्रेमाश्रम, निर्मला, गबन गोदान जैसी रचना की। गोस्वामी तुलसीदास जिन्होंने रामचरितमानस की रचना की, उनके बारे में दिया हुआ है। हनुमान चालीसा की उस-, उन्होंने रचना की। तो गोस्वामी तुलसीदास जो यहीं काशी से उनका रि-, नाता रहा है। और एक देखिए कला व अध्यात्म का संगम है।
ये मान मन मंदिर घाट, भारतीय पुराणों में यह घाट सोमेश्वर के नाम से प्रचलित था और 1770 में जयपुर के महाराजा ने इस घाट का निर्माण कराया पुनः। तो इस तरीके से यहाँ पर ये अध्यात्म को then जगह दिया गया है, यहाँ के जो आ, कलाकार हैं उनको जगह दिया गया है और tent city में, और ये निश्चित तौर से गंगा उस पार रेती में इस तरीके से इसकी स्थापना की गई है कि जो लोग भी आवें इसको समझ सकें कि काशी क्या चीज़ है, क्योंकि आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं मालूम होती, खुद काशी के लोगों को भी नहीं मालूम होती, तो वो भी अगर आते हैं तो उनको बहुत सारी चीज़ मालूम होगी। आप बने रहें Bharat ki Tasveer के साथ।
Bharat ki Tasveer सच ही मिशन है।